हेलो फ्रेंट्स, तोड़े वी रीड न्यू चैप्टर, दे चैप्टर नेम इस आवर नेबर्वुड, तोड़े वी रीड फर्स्ट पार्ट, हमारे घर के चारो तरफ का छेथ हमारा पडूस है, लोग जो हमारे घर के पास रहते हैं, वे हमारे पडूसी हैं, मार्केट, बाजार, अ मार्केट हैज मैनी शॉप्स, एक बाजार में कई दुकाने होती हैं, डिफरेंट शॉप्स सेल अलोट अफ तिंग्स, अलग अलग दुकाने बहुत चीजे बेचती हैं, विच वी नीट इन आवर डेली लाइफ, जिनकी हमें हमारे दैनिक जीवन में जरुरत होती हैं, यहां पर केराना के दुकाने, किताबों की दुकाने, खिलानों की दुकाने, कैमिस्ट, कपडों की दुकाने, बेकरी की दुकाने और भी कई दुकाने होती हैं, पोस्ट ओफिस, डाक घर, we often send letters and parcels to our friends and relatives through a post office. हम चिठ्थी और पार्सल अपने दोस्तों और रिष्टदारों को एक डाक घर के द्वारा अक्सर भेजते हैं. The post office also sells stamps, postcards and envelopes. टाक घर, टिकट, पोस्ट कार्ड और लिफाफे भी बेजते हैं. We post letters in a post box. हम चिठ्थी पोस्ट बोक्स में post करते हैं. The postman works at the post office. एक डाक या डाक घर में काम करता है. He brings us our letters and parcels. वह हमें हमारे चिठ्थी और parcels लाके देता हैं. Hospital और क्लेनिक When we are sick or hurt, जब हम बिमार होते हैं या जब हम घायल हो जाते हैं, we go to the hospital और क्लेनिक. तब हम अस्पताल या क्लेनिक में जाते हैं. A doctor gives us a check-up and tells us what medicines to take. एक doctor हमारी check-up करता हैं और हमें बताता हैं कि हमें कौन सी दवाई लेनी हैं. A nurse looks after the sick people at the hospital. अस्पताल में बिमार लोगों की देखभाल नर्स करती हैं. Sometimes the hospital sends an ambulance to pick up very sick people. कभी-कभी अस्पताल बहुत बिमार लोगों को लाने के लिए ambulance भेजती हैं. Who cannot go to the hospital on their own? जो अपने आप अस्पताल नहीं जा सकते. Police station A police station keeps our neighborhood safe. एक पुलिस थाना हमारी मौले को सुरक्षित रखता है. Policemen and police women work in a police station. Policemen और police women police station में काम करते हैं. They catch thieves and maintain law and order. वे चोरों को पकड़ते हैं और कानून व्यवस्था बनाए रखते हैं. If you like my videos, so please like and subscribe my videos. Thank you.